हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी मिथुन राशि या मिथुन लग्न है तो इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखिएगा, समझिएगा। जैसे कि आपने थंबनेल में पढ़ा, ब्रह्मांड में बड़ी हलचल है। 6 मार्च से लेके 31 मार्च होगा असली खेल शुरू। ग्रहों का अब असली खेल शुरू होने वाला है। उसका आपको क्या परिणाम मिलेगा, कौन से वो राजयोग हैं जो आपको लाभ देंगे और कौन से वो दुर्योग हैं जिन्हें आपको देखना होगा कि सावधानी बरतें। और ये पूरे मार्च के महीने का हम Rashifal जानने वाले हैं। पूरे मार्च में ग्रह स्थितियां जो हैं उनका क्या प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि जब आप अलग-अलग वीडियो देखते हैं, जैसे कि कोई ग्रह राशि परिवर्तन कर रहा है तो आपने देखा कि बहुत अच्छा होने वाला है, परंतु दूसरी वीडियो देखते हैं तो उसमें बताया जाता है कि ये समस्याएं उत्पन्न करने वाला है। तो चाहे देखा जाए कोई ग्रह अस्त हो रहा हो, उदय हो रहा हो, राशि परिवर्तन कर रहा हो, नक्षत्र परिवर्तन कर रहा हो या चरण परिवर्तन कर रहा हो, हम सभी को एक साथ इस वीडियो में समझने वाले हैं। और प्रिय दर्शकों, हम उपाय भी जानेंगे। तो आइए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि ब्रह्मांड में इतनी हलचल क्यों है, क्योंकि प्रिय दर्शकों नौ के नौ ग्रह अपनी स्थिति में परिवर्तन करने जा रहे हैं। सूर्य की बात करें तो सूर्य 14 मार्च को अपना राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं। 14 मार्च से मीन राशि में प्रवेश कर जाएंगे, परिवर्तन कर लेंगे और मीन राशि में देवगुरु बृहस्पति की राशि में गोचर करना प्रारंभ करेंगे और साथ में यहाँ पर पहले से राहु विराजमान रहेंगे। तो क्या रिजल्ट देंगे आगे हम समझेंगे। चंद्रमा की बात करें तो चंद्रमा सवा दो दिन में ही अपना राशि परिवर्तन करते रहते हैं। और मंगल की बात करें तो मंगल 15 मार्च को अपना राशि परिवर्तन करेंगे और कुंभ राशि में गोचर करना प्रारंभ करेंगे। बुध की बात करें तो बुध 7 मार्च को ही अपना राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं और मीन राशि में गोचर करना 7 मार्च से प्रारंभ कर देंगे। और फिर से इसी मार्च में ही बुध पुनः राशि परिवर्तन करेंगे 25 मार्च को और मेष राशि में गोचर करना प्रारंभ कर देंगे। देवगुरु बृहस्पति की बात करें तो देवगुरु बृहस्पति ना तो राशि परिवर्तन कर रहे, ना नक्षत्र परिवर्तन कर रहे, हाँ चरण परिवर्तन कर रहे हैं, क्योंकि ये देवगुरु बृहस्पति जो है तो बहुत महत्वपूर्ण है। ये शुक्र के नक्षत्र में इस समय गोचर कर रहे हैं, भरणी नक्षत्र में। तो ये देखा जाए तो 16 मार्च से अपना चरण परिवर्तन करेंगे, तृतीय चरण में भरणी नक्षत्र के गोचर करना प्रारंभ करेंगे।
और शुक्र की बात करें तो शुक्र भी 7 मार्च को ही अपना राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं। और शुक्र को देखा जाए तो ये 7 को मार्च को कुंभ में गोचर करेंगे और फिर इस महीने के लास्ट में अर्थात 31 मार्च को ये पुनः राशि परिवर्तन करेंगे और अपनी उच्च की राशि मीन राशि में गोचर करना प्रारंभ कर देंगे। शनि की बात करें तो शनि अभी तक अस्त थे, अब ये 17 मार्च को उदय हो जाएंगे। और राहु और केतु की बात करें तो राहु जो है तो ना तो राशि परिवर्तन कर रहे हैं ना नक्षत्र परिवर्तन, चरण परिवर्तन कर रहे हैं। राहु महाराज को देखा जाए तो ये रेवती नक्षत्र के द्वितीय चरण में गोचर कर रहे हैं और केतु हस्त नक्षत्र के चतुर्थ चरण में। तो ये 3 मार्च से अपना ये चरण परिवर्तन करेंगे, अर्थात द्वितीय चरण में राहु रेवती के और हस्त के चतुर्थ चरण में गोचर करना प्रारंभ कर देंगे केतु। तो ये होगी ग्रह स्थितियां। तो आपने जैसे देखा कि नौ के नौ ग्रह कुछ न कुछ परिवर्तन कर रहे हैं अपनी स्थितियों में, तो इससे जो राजयोग बनने वाले हैं उन्हें हम जान लेते हैं। सबसे पहले तो एक बुधादित्य योग का निर्माण हो रहा है, सुंदर भार्या योग का निर्माण हो रहा है, ज्ञान योग का भी निर्माण होने जा रहा है और देखा जाए तो कला योग का भी निर्माण होने जा रहा है। और दुर्योगों की बात करें तो दुर्योगों में एक तो ग्रहण योग, दूसरा द्वंद्व योग बनने जा रहा है और सा, साथ में जड़ बुद्धि योग, अर्थात बुद्धि जो हमारी हर जगह जरूरत होती है उसी को जड़ बुद्धि योग लगने जा रहा है। तो आइए प्रिय दर्शकों, हम सबसे पहले जान लेते हैं कि जो शुभ परिणाम है वो ग्रह आपको क्या देने वाले हैं। तो जानते हैं कि बुध 7 मार्च को ही राशि परिवर्तन कर लेंगे, तो ये शनिदेव के साथ युति करेंगे और साथ में शुक्र के साथ भी युति करेंगे। देखा जाए तो प्रिय दर्शकों, आपके जीवन में यदि आप करियर को लेके बहुत ज़्यादा परेशान थे, आप चिंतित थे कि करियर में क्या होगा, कैसे होगा, मैं बहुत ज़्यादा प्रयत्न कर रहा हूँ या कर रही हूँ और मुझे सफलता नहीं मिल रही है, तो ये समय होगा जिस समय आपके खुद लग्नेश ही यहाँ पर गोचर कर रहे हैं और साथ में पंचमेश भी गोचर कर रहे हैं। तो इसलिए बेहद ज़रूरी है कि आप प्रयत्न करिए। जिनको जॉब अभी नहीं मिला है उनको भी जॉब के लिए प्रयासरत होना चाहिए, क्योंकि एक तरफ शनिदेव भी अस्त थे परंतु अब 17 मार्च से उदय हो जाएंगे।
तो देखा जाए तो प्रिय दर्शकों, भाग्य का भी आपको साथ मिलने लगेगा, जिसकी वजह से आपके करियर में बहुत कुछ बदलने वाला है। जो लोग पहले से जॉब कर रहे हैं और चाहते हैं कि प्रमोशन मिल जाए या सैलरी में वृद्धि हो जाए, या आप चाहते हैं कि नहीं ये जॉब मुझे पसंद नहीं आ रहा है, इसमें बहुत उलझने हैं, बहुत समस्याएं हैं, वो जो इज्जत सम्मान मुझे मिलना चाहिए नहीं मिल रहा है और मैं इस जॉब से सेटिस्फाई नहीं हूँ, तो मुझे बदलना है, तो आप फिर ये मौका होगा कि बदल सकते हैं। परंतु ये गोचर की स्थिति है, इससे पहले आपको अपनी जन्म कुंडली भी चेक करनी होगी। और एक बात और भी बता दूं कि ये आपके चंद्र राशि के आधार पे है, इसे आप अपने लग्न राशि से भी देख सकते हैं और चंद्र राशि से भी देख सकते हैं, और ना पता हो दोनों तो फिर नाम राशि से देख सकते हैं। तो प्रिय दर्शकों आगे बढ़ते हैं, आइए। तो देखा जाए तो प्रिय दर्शकों, आपके जीवन में यदि आप इस बात से परेशान थे कि सरकारी क्षेत्र से जुड़े हुए काम आपके कहीं न कहीं रुके हुए हैं, उनमें थोड़ी राहत देखने को मिलेगी। पूरी तरह तो नहीं, परंतु हाँ थोड़ी राहत आपको जरूर देखने को मिलने वाली है। इसके अलावा प्रिय दर्शकों, आप अपने जीवन में चाहते थे कि मैं सुख को प्राप्त करूं, मैं लग्जरी को प्राप्त करूं, मैं अपने जीवन में जो मेरे ड्रीम हैं उन्हें मैं प्राप्त कर लूं, तो ये समय होगा आप अपने सुखों में वृद्धि देखते हुए पाएंगे। और <clears throat> देखा जाए तो मित्रों का भी सहयोग मिलेगा, लोगों का भी सहयोग मिलने वाला है। और जो लोग लव पार्टनर हैं उनके लिए भी एक अच्छा समय है। इस समय ब्रेकअप से पैचअप की स्थिति बनने वाली है। और जो लोग इन्वेस्ट करते हैं, तो इन्वेस्ट करने वालों के लिए बहुत अच्छा समय है। इस समय आप प्रयास कर सकते हैं, खासकर 17 मार्च के बाद का समय जो है तो आपके लिए लाभदायक रहेगा। और यहाँ पर इन्वेस्ट करने से पहले भी आपको अपनी जन्म कुंडली चेक कर लेनी चाहिए। और इसके अलावा देखा जाए तो आपके बैंक बैलेंस में वृद्धि होने जा रही है और आपके मान सम्मान में भी वृद्धि होगी, साथ में मानसिक टेंशन भी कम होने वाला है। और आपके जीवन में जो बाधाएं थी, ऐसे काम थे जहां पर आप प्रयास कर रहे थे कि मैं ये काम कर लूं, वो काम कर लूं, अधूरा है, तो ये समय होगा जिस समय आप प्रयास कर सकते हैं। तो प्रिय दर्शकों, ये सारे लाभ आपको मिलने वाले हैं। साथ में देखा जाए तो आपके ज्ञान में वृद्धि, अर्थात खासकर देखा जाए तो ये स्टूडेंट हैं जो विद्यार्थी हैं, तो विद्यार्थियों के लिए भी ये काफ़ी बेहतर समय है। इस समय आपके अपने मेहनत का जो है रिजल्ट अब मिलने वाला है। आपने जो पहले मेहनत की है उसका रिजल्ट आपको अब मिलने वाला है। तो ये बहुत सारे लाभ आपको मिलेंगे, परंतु लाभ से ज़्यादा ज़रूरी है सावधानी रखना। सावधानी क्या रखनी चाहिए, आइए हम जानते हैं। देखा जाए तो प्रिय दर्शकों, आपके अपने जीवन में दाम्पत्य जीवन को बहुत ज़रूरी है कि संभाल के आपको रहना चाहिए। दाम्पत्य जीवन में कोई वाद विवाद की स्थिति ना बने और ख़ासकर शत्रु बाधा, तीसरा व्यक्ति बीच में आने पाए। तीसरा व्यक्ति यदि बीच में आता है तो उससे समस्याएं होंगी। और कर्ज किसी को देना नहीं है, ना तो लेना है। ये समय होगा अपने स्वास्थ्य को बेहतर करने की ज़रूरत होगी आपको। स्वास्थ्य में थोड़ी समस्याएं हो सकती हैं तो अपने खान पान में संयम रखें और ब्लड से संबंधित कोई समस्याएं ना होने पाएँ, इस बात का भी ध्यान रखिए। पैसा आएगा तो, परंतु बेवजह खर्च होने की स्थिति भी दिख रही है, तो आपको मैनेजमेंट बहुत अच्छे ढंग से, मनी मैनेजमेंट बहुत अच्छे ढंग से करना होगा। और प्रिय दर्शकों, देखा जाए तो आपके समय शत्रु भी बढ़ सकते हैं, तो अपने शत्रुओं से सावधानी बरतिए। किसी से वाद विवाद ना करें, वाद विवाद करने से बचें, क्योंकि वाद विवाद का कोई हल नहीं होता। वाद विवाद करना किसी भी तरह देखा जाए तो बहुत श्रेष्ठ नहीं है। वो अंतिम स्थिति होती है जब लोग वाद विवाद में जाते हैं, परंतु कुछ लोग पहले ही जल्दी ही वाद विवाद में पहुंच जाते हैं। तो वाद विवाद करने से जितना ज़्यादा बचे उतना ही बेहतर है, क्योंकि आप यहाँ पर कहीं ना कहीं पराजित होते हुए दिखाई देंगे। साथ में प्रिय दर्शकों, अपने भाई के साथ संबंध अच्छे बनाए रखें, अपने भाई का सम्मान करें, क्योंकि इस समय खासकर देखा जाए चाहे वो बड़े भाई हों चाहे छोटे भाई हों, तो उनके साथ वाद विवाद की स्थिति बन सकती है। इसके अलावा अपने पिता का सम्मान करिए, अपने पिता का आशीर्वाद लीजिए और सरकारी क्षेत्र जो भी काम कर रहे हों उनमें कोई गलत तरीका नहीं आजमाना है, भ्रमित नहीं होना है। इस समय भ्रम की स्थिति दिखाई दे सकती है कि हाँ, मैं जो गलत रास्ते अपना रहा हूँ, मैं जो शॉर्टकट अपना रहा हूँ, उससे मेरे काम बनने वाले हैं, परंतु पहले दिखेंगे बन बनते हुए पर बाद में फंस जाएंगे। तो इसलिए शॉर्टकट नहीं अपनाना, जो काम जैसा है लीगल तरीके से करने की कोशिश करिएगा। और अपने करियर में हो या किसी भी क्षेत्र में हो, आपको कंफ्यूज नहीं होना है, पूरी तरह तटस्थ रहिए, जो भी काम कर रहे हैं अच्छे ढंग से करिए।
आइए प्रिय दर्शकों, अब हम जान लेते हैं उपाय। एक तो भुवन भास्कर को आपको अर्घ देना चाहिए। भुवन भास्कर को आप अर्घ की विधि आपको पता होगी, एक जल लोटा लेना, ताम का लोटा ले लीजिए, उसमें जल डाल लीजिए, रोली और थोड़ा सा चावल, और यदि लाल फूल मिल जाए तो वो डाल लीजिए। और भगवान सूर्य को तीन बार अर्घ देना है और वही जल अपने मस्तक में, नेत्रों में लगाना है। और जल ऐसी जगह में देना है जहाँ पर पैर ना पड़े, अर्थात पैर में जल ना जाए। आपको भगवान नारायण की भी आराधना करनी चाहिए। भगवान नारायण की आराधना करने से आपके जीवन में जो समस्याएं हैं वो दूर होने वाली हैं। आप विष्णु सहस्त्र नाम का यदि पाठ कर सके तो बहुत अच्छा है, नहीं तो ओम नमो नारायणाय या ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का कम से कम एक माला, ज़्यादा से ज़्यादा जितना जप कर सकते हैं। और भगवान नारायण को तुलसी अर्चन बहुत प्रिय है, तो वो भी आप कर सकते हैं। तो ये उपाय करें और अपने इष्ट की आराधना करें। इससे आपके जीवन में जो समस्याएं हैं, बाधाएं हैं, वो दूर होंगी, आरोग्यता की प्राप्ति होगी। और अर्घ जरूर देना है सूर्य भगवान को, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। और जो सावधानियां हैं उनका भी ध्यान रखिएगा। और कमेंट में हरिओम जरूर लिखिएगा और लिखने के साथ आपको बोलना भी है। और इस वीडियो को हर व्यक्ति तक शेयर करिएगा, जिससे पूरे मार्च के महीने में क्या स्थिति रहेगी, क्या लाभ मिलेगा, क्या सावधानी रखनी है, लोगों को मालूम पड़ सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।